इलायची का यह वशीकरण प्रयोग अचूक है, इसे करते ही वो होगा आपके वश में। नमस्कार मित्रों, स्वागत है siddhtotke channel पर आप सभी का एक बार फिर से। जो व्यक्ति आपके आसपास है और आप उसे अपनी बात कहते हैं मानता नहीं है, आपके काबू में नहीं है, आपसे हमेशा दूर रहता है या आपके खिलाफ षड्यंत्र करता है, आपकी बातों को कोई भी वैल्यू नहीं देता है, वो आपका पति हो सकता है, आपके घर परिवार का कोई सदस्य हो सकता है। विशेष तौर पर यह प्रयोग आपको अपनी पत्नी या अपने पति के लिए करना चाहिए। अन्य लोगों के लिए अन्य उपाय उपलब्ध हैं तो आप उन उपायों में से कोई कर सकते हैं। हालांकि यह उपाय आप अपने पति, पत्नी, प्रेमी या प्रेमिका पर करें, अगर संभव है तो प्रेमी प्रेमिका पर भी किया जा सकता है, तो वहाँ पर इसका लाभ आपको सबसे ज़्यादा मिलेगा। ये इलायची का वशीकरण है, इसमें आपको एक हरी इलायची की आवश्यकता होने वाली है, एक ही हरी इलायची की आवश्यकता है और ये बार-बार नहीं करना पड़ेगा, एक ही बार करना काफ़ी रहेगा। बार-बार करने का मौका हो तो ज़रूर करिएगा, क्योंकि इसका लाभ तो उतना ही बढ़ता जाएगा जितनी बार ये दोहरा सकें आप। आ, लेकिन अगर नहीं दोहरा सकते हैं तो कोई बात नहीं है, आप एक बार भी करेंगे तो इसका लाभ आपको ज़रूर दिखाई देगा। अब उपाय क्या है, कैसे करना है, वो सब कुछ आपको इस वीडियो में जानकारी दी जा रही है, तो अंत तक वीडियो देखिए ताकि पूरी बात समझ में आ जाए। और होलाष्टक में आप शामिल होना चाहते हैं अपने घर की समस्याओं को दूर करने के लिए, अपने कुंडली के दोषों के निवारण के लिए, तो फीस इक्कीस सौ रुपये है। यह शुल्क दे करके, अपनी डिटेल्स दे करके आप जो भी अनुष्ठान इस समय चल रहे हैं, इन इस अनुष्ठान में भाग लेकर अपने जीवन की समस्याओं से मुक्ति पा सकते हैं। अभी कुछ लोगों की रिक्तियां हैं जो जिस पे हम अभी काम कर सकते हैं। संख्या फिर बढ़ गई है, पचास से अभी पचहत्तर हो गई है, क्योंकि पचास तक का जो था वो हमने कर दिया है। तो अभी भी लोगों की मांग है करने के लिए, अभी भी Whatsapp पे मैसेज आते ही हैं आप लोगों के, तो रिक्तियां बढ़ गई हैं। फिर से हम कोशिश कर रहे हैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक आ, ये सेवा पहुंचा पाए, और अब तो लगता है कि सौ से ज़्यादा लोगों तक ये सेवा पहुंच सकेगी। तो आपको क्या करना है, अपनी डिटेल्स भेजनी है, फीस जमा करनी है, समस्या बतानी है, और उस समस्या के अंतर्गत हम जांच करके जो भी हमें पता चलेगा उसके अनुसार हम उसका अनुष्ठान यहाँ से करवा देंगे। तो आइए बा, बात कर लेते हैं आपसे कि आपको उपाय क्या करना है। तो मित्रों, उपाय बहुत ही आसान सा रहेगा। फिर जैसा कि siddhtotke channel पर आपको हमेशा ही सरल, सफल और सटीक उपाय मिलते हैं, तो ये उपाय वैसा ही। अच्छा, जिन लोगों की ये शिकायत है कि आपके उपाय काम नहीं कर रहे हैं, वे ध्यान दें कि उपाय को हमेशा जैसा बताया हूँ वैसा करिए।
आप लोग क्या करते हो, उपाय में परिवर्तन या तो खुद कर लेते हैं या करवा लेते हैं। आप हमसे पूछ करके उपाय में कुछ ना कुछ चेंज, हमारे पास ये नहीं है कि हम ये कर सकते हैं, बिल्कुल भी नहीं करना है। जब आप हमसे पूछोगे और हमें लगेगा कि आपके पास नहीं है तो हम तो कह ही देंगे कि ठीक है आप ऐसे कर लो, लेकिन इससे आपको लाभ नहीं मिलने वाला और सिर्फ आपकी बात हमने रख दी, बाकी कुछ नहीं है वो, इसलिए उसका लाभ आपको नहीं मिलता। जिस तरीके से वो सिद्ध किया गया है उपाय, वो तो काम वैसा ही करेगा। तो इसलिए कोशिश करें कि आप आ, उसी तरीके पर चलें, उसका सब्सटीट्यूट, उसका रिप्लेसमेंट, उसका कुछ नया तरीका तुरंत ढूंढने की कोशिश ना करें। जब तक हम नया तरीका सिद्ध ना कर लें तब तक आपको कैसे बताएं। लेकिन आप खैर उपाय पे चलते हैं। आपको क्या करनी है, चाय तो आप पिलाते ही होंगे अपने प्रियजनों को, अपनी पत्नी को, अपने पति को चाय तो पीते पिलाते हैं, अपनी गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड को भी चाय आप पिलाते ही हो। तो उस चाय को जब आप पिलाते हैं तो चाय बनाते समय, चाय जिस समय बनाते हैं उसी समय एक हरी इलायची अपने मुंह में चबाते रहिए। जिस समय आप चाय बना रहे हैं उस समय चबाते रहिए। और चाय जब आखिर में उबलने, जब आपकी चाय उबलती है आखिर में कि उतार के बाद आपको परोसना है चाय, तो उस समय क्या करेंगे, उस समय पर ही आपको इलायची निकाल के उस चाय में डाल देनी है। डाल के एक बार उसको उबाल लेना है और फिर इसे छान करके आप संबंधित व्यक्ति को दीजिए जिसका कि आप वशीकरण करना चाहते हैं। फिर आप पाएंगे कि उस व्यक्ति पर क्या घनघोर असर होता है। तो ये करना है आपको उसी वाले के कप में जाए वो चाय। जैसे मान लो आपने दो लोगों की चाय बनाई तो आप अपनी चाय निकाल लो पहले और फिर उसमें इलायची डाल के उबाल के उनको दे दो। ये काम किचन में हो रहा है इसलिए कोई तो वहाँ नहीं देख रहा आपको कि आपने क्या किया है, ठीक। तो इस तरह से आप ये उपाय कर लेना, ये उपाय बहुत ही सफल रहेगा। कभी भी कर सकते हैं, दिन का कोई भी समय हो, दिन का रात का, महीने का कोई भी समय हो, चलेगा। आप पीरियड्स में है नहीं है चलेगा, बल्कि पीरियड्स में है फिर किया फिर तो ये और ज़्यादा प्रभावशाली हो जाएगा। तो ये चीज़ें हैं, इन चीज़ों का प्रयोग करके प्यार को वापस पाया जा सकता है, प्यार को बढ़ाया जा सकता है। उम्मीद करूंगा आपको उपाय पसंद आया हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, खुश रहिए।